हेलो फ्रेंड्स स्वागत आप सबका हमारी वीडी प्लैनल दा वेदी गुरूस में आज वेदी गुरूस कफशा दस्वी के लिए हिंदी मेडियों बच्चों के लिए NCRT बुक का आठमा चप्टर त्रिकाउण में दी प्रशनावली 8.3 हल करेंगे जिसमें हम आपको सिखाएंगे के पूरग कोणों का प्रयोग कैसे किया जाता है और वो कैसे एक दूसरे के रूप में चेंज होते हैं कनवर्ट होते हैं बदल जाते हैं तो आएए शुरू करते हैं प्रशनावली 8.3 वीडियो शुरू करने से पहले आपने हमारा चैनल दावेदी कुरूज अगर यूट्यूब से तक सब्स्राइब नहीं किया है तो अभी सब्स्राइब कर ले और बैल आइकर बड़न जरूर दबाएं आए शुरू करते हैं प्रशनावली 8.3 का पहला सवाल है निमन लिखित का मान निकालिए पूरक कोणो जिनका योग 90 डिगरी होता है कौन से कोण होते है पूरक कोण वे कोण जिनका जोड जिनका जोड दो कोणों का योग जब भी जिनका योग 90 डिगरी होता है हमने लिख दिया यहाँ पर देखिए उन कोणों को हम पूरक कोण बोलते हैं यह पूरी प्रशनावली पूरक पहला सवाल का पहला बहाग है साइन 18 मटे कॉस 22 डिगरी देखिए 18 और 72 का जोड है वो भी 90 डिगरी है इसलिए इसमें हम पूरक और कोण का सुत्र प्रयोग करेंगे क्या सुत्र लगाएंगे देखें जो साइन 18 डिगरी है इसको हम ऐसे लिखेंगे साइन 18 को आप लिख सकते हैं 90-72 है ना 18 डिगरी को आप 90-72 लिख सकते हैं और बटे में जो हर है इसका कॉस 22 डिगरी उसको सेम रखेंगे कोई चेंज नहीं आपने अंश और हर इन दोनों में से किसी एक संक्या को बदलना है हमने साइन 18 डिगरी अंश को बदल लिया तो हर सेम रखा अगर हर को बदलेंगे तो अंश बिलकुल सेम रखेंगे उसमें कोई चेंज नहीं आएगा ठीक है यह आगए बदलने के बाद अब देखिए अब हमने इसमें सूतर का प्रियोग करना जो फॉर्मूला है वो है साइन 90 डिगरी माइनस ठीटा किसके बराबर होगा वो होगा कॉस ठीटा के कैसे पता जलता है हम को लगा देते हैं साइन का पूरा नाम है साइन और 90 माइनस ठीटा तो साइन के आगए को नहीं लगा हो तो हम अगर से को लगा दे तो यह को साइन बन जाएगा यह को साइन मतलब क पूरब कोणों का जो रूल है याद रखने का सभी सुत्रों को वो है कोक शब्द का प्रियोग को अगर किसी भी त्रिकोण मीतिया फवंक्शन के आगे लगा हुआ है पूरब कोण में तो उसको हटा देंगे और अगर नहीं लगा हुआ तो लगा देंगे जैसे साइन के आगे को नहीं लगा हुआ था तो हमने साइन के आगे को लगा दिया तो क्या बन जाएगा को साइन यानि कॉस और ये वाला एंगल कॉन थीटा ये वाला तो ये आगया 72 डिगरी बटे में कॉस 72 वो बिल्कुल सेम है उसमें कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि हमने सिर्फ अंश को चेंज किया है हर समान रखा है अब देखिए उपर भी कॉस भातर है नीचे भी कॉस भातर है कट जाएंगे क्या आजाएगा 1 तो इस सवाल का उत्रा गया 1 यानिके 1 इसी प्रकार हम इसका दूसरा भाग देखते है पहले सवाल काई टेंजेंट 26 डिग्री और कोट 64 डिग्री 26 और 64 का योग कितना है 90 डिग्री मतलब पूरा कौन का सूत्र लगएगा अब टेंजेंट जो 26 है 10 26 इसको ऐसे लिख सकते हैं 90 माइनस 64 की यगर 90 में 64 कटा दे तो 10 ही आएगा बटे में कोट 64 हमने same to same रख लिया अब जो सूत्र रगएगा वो क्या है वो है टेंजेंट 10 90 माइनस थीटा तो अब देखे 10 के आगे को नहीं लगाओ तो अगर को लगा दे इसके आगे तो क्या बन जाएगा को टेंजेंट यहाँने को टेंजेंट और को टेंजेंट को शोट फॉर्म में कैसे लिखते है कोट तो यह बन जाएगा कोट थीटा कोट थीटा के रूप में यह कनवर्ट हो जाएगा ठीक है यह याद रखना है अगर को लगा हुआ है तो हटा देंगे नहीं लगा हुआ तो लगा देंगे तो यहाँ 10 के आगे को लगा देंगे तो यह कॉट बन जाएगा और यह वाला कॉण जो यहाँ पर लिखा है 64 डिगरी बटे में यही सेम कॉट 64 देखे उपर भी कॉट 64 है निचे भी कॉट 64 है कट जाएगे क्या आजाएगा 1 तो इसका उत्तर भी क्या आगया 1 यानिके 1 देखे तीसरा भाग हल कर रहे है पहले प्रशन का लिखा है कॉस 48 माइनस साइन 42 इसको हमने मान गयाद करना इसका 48 और 42 का जो जोड है वो आपको पता है 90 डिगरी होता है मतलब ये भी पूरक कोण का सुत्र लगेगा तो दो है हमारे पास 3 कोण मीतिया नुपात जो रेशयो बोलते हम एक तो है कॉस 48 और दूसरा है साइन 42 किसी एक को बदलना है मान लिजिए इसको बदल लेते हैं तो ये जो कॉस लिखा है इस 48 को हम लिख सकते हैं 90 माइनस 42 और ये जो है हमारे पास दूसरी संख्या इसको बिलकुल सेम तो सेम कोई चेंज नहीं करते है इसके अंदर तो ये साइन 42 आ गया अब इसका सूत्र क्या लगेगा कॉस 90 माइनस 42 कॉस का पूरा नाम क्या है कोसाइन याने कोसाइन 90 माइनस थीटा तो देखे को इसके आगे अब लगा हुआ है तो को लगा हो तो हटा देंगे को हटा देंगे तो क्या बन जाएगा साइन याने साइन थीटा ये वाला कोण तो cos के आगे से अब हमने को हटा देना है cos के आगे से तो सिर्फ sin बचेगा और ये वाला कौन 42 डिगरी और minus sin 42 इसको हमने same to same रखा था कोई change नहीं तो देखें sin 42 minus sin 42 दोनों कट गए क्या बचा 0 तो इस तरह से पहले प्रशन के तीसरे भाग का उतरा गया 0 अब चलेंगे चो सब्सक्राइब को सिकेंट 31 माइनस सिकेंट 69 तो 31 और 69 का जोड़ भी कितना होता 90 डिगरी तो वही काम करना है या भी देखें जो को सिकेंट है हम दोनों में से किसी एक को बदल रहे हैं तो पहले वाले को बदल लेते 31 को हम लिख सकते है 90 minus 69 कि अगर 90 में से 69 डिगरी घटा यह संख्या सेम दू सेम रखते हैं कोई चैज नहीं करते इसके अदर अब जो सूतर लगेगा वो क्या लगेगा देखिए को सिकेंट 90 minus थीटा यानि को सिकेंट के आगए को लगा हुआ है को हटा देंगे तो क्या बच वाचए का सी केंट यानि के सी केंट और ठीटा यह व 69 माइनस सीकेंट 69 अब देखे दोनों सीकेंट 69 माइनस सीकेंट 69 तो कड जाएगे क्या बचेगा जीरू दूसरा सवाल है पहला बाग कर रहे हैं दिखाईए की टेंजेंट 48 डिगरी टेंजेंट 23 डिगरी और टेंजेंट 47 डिगरी इन सबका गुणनफल जो है वो एक के बराबर है हमें ये दिखाना है सिद करके तो हम क्या करेंगे हम लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलेंगे यानिक इन में से क्या करना है, चार कौण है हमेरे पास, जिनका जोड 90 degree है, यानि जो पूरक कौण के जोड़े है, उनको अलग कर लेंगे, ये टेंजेंट 48 और ये टेंजेंट 42, ये दोनों पूरक कौण है, तो आप इनको तो एक ट्छे लिखे ले," लिख सकते हैं और 23 और 67 ये दोन्हों पूरक है तो इनको दूसरी ब्रेकट भे लिख लेते हैं Thank pieces डिगरी और टैंजले 27 ठीक है अब देखें ये दोनों इसे की सी defend look को बदलना को चाहिए इसे या इसे बदल ले, मान लिजे हम पहले वाले भी बदल लेते हैं, तो यह 48 डिग्री है, आप इसको लिए सकते हैं, 90 माइनस 42 की 90 में से 42 माइनस करें तो 48 ही आएगा, और टेंजेंट का टेंजेंट लिखा, मतलब कोई फरक नहीं पड़ा, और गुना में है टेंजेंट 42 इसको चेंज नहीं करते हैं, इसको सेम टू सेम ऐसे का ऐसा ही रहने देते हैं, तो यह एक ब्रैकेट हो गई, दूसरी ब्रैकेट में भी 10, 23 और 63 में से 23 को बदल लेते हैं, देखें, 23 कैसे आएगा, जब 90 में से 63 माइनस करेंगे, तो 23 आ जाएगा, और दूसरी जो संख्या है, टेंजेंट से 63 इसको बिना बदले सेम टू सेम रख देते हैं, अब देखें क्या होगा, जो सुतर लगेगा, टेंजेंट पूरा कोण का, 90 माइनस थीटा, अपने मैंसे थीटा घटाएगे तो क्या आएगा, टेंजेंट है, इसके आगे को नहीं लगा हुआ, तो टेंजें देखें, कॉट 42 डिग्री, ये वाला कोण, और गुणा में ये टेंजेंट 42 डिग्री, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, क्योंकि हमने ये बिल्कुल सेम टू सेम रखा है, हमने पहले ही बताया है, कि आपने कोई भी एक चेंज करना है, दोनों नहीं करने, ये भी टेंज याने कॉट ठीटा को आप 1 बटा 10 इटा लिख सकते है, तो ये जो कॉट 42 डिग्री है, यहाँ पर ये सूत्र मुझे प्रयोक करना है, इसको मैं 1 बटा टेंजेंट 42 डिग्री लिख सकता हूं, और ये गुना में, टेंजेंट 42 डिग्री सेम रहेगा, तुसरी ब्रेकेट मे cot 60 है, इसको भी एक बटा 10 लिखेंगे, यानि, एक बटा tangent 67 गरी, और गुणा में, यह 10 66 है, यह पहले की तरह है, सेम रहेगा, ठीक है, तो देखे, 10 VL-E से 10 VL-E से कट गया, 10 66 से 10 66 कट गया, क्या बचा, यहां से बचा एक गुणा में यहां से बचा एक एक गुणा एक एक तो यही हमें सिद्ध करना था राइट हैंड साइड आनी चाहिए एक के बराबर याने दाया पक्ष देखिए इसका दूसरा भाग देखते हैं दूसरे सवाल करें बिल्कुल सेन है पहले की तरह है कॉस 38 डिग्री कॉस 52 दोनों पूरब कोण है 38 जमां 52 होता है साइन 38 साइन 52 इनका भी जोड 90 डिग्री होता है पूरब कोण है हमें सिद्ध करना है कि यह 0 के बराबर आएगा तो left hand side लेते हैं बायापक्ष हम इसका बायापक्ष लेके चलेंगे left hand side यहाणिके तो left hand side क्या लिखिए है? cos 38 डिग्री, cos 52, minus sine 38 डिग्री, sine 52 दोनों ही तरफ 38 और 52 दोनों का जोड कितना है? 90 डिग्री यानि पूरब कोणों के जोड़े हैं यहां भी 38 और 58 जमा 52 डिगरी तो यह भी पूरक कोड़ों के जोड़े हैं हम में सिर्थ करना है कि जिनका अंतर है वो 0 आना चाहिए तो देखें यह जब कॉस हैं दोनों हम इनको साइन में बदल लेते हैं कैसे बदलेंगे सबसे पहले जो 38 है आप उसको लिशकते हैं 90 माइनस 52 डिगरी और जो 52 है उसको लिशकते हैं 90 माइनस 38 डिगरी इन दोनों को नहीं बदलते यह सेम तू सेम रखते है क्योंकि हमने आपको बताए कि दोनों में से एक अनुकात हमें सेम रखना होता है अब सूत्र क्या कहता है, सूत्र कहता है कि जो cos 90-θ है, पूरा कोण का जो सूत्र है, वो cosine है न, को लगाओ इसके को हटा देंगे तो क्या बन जाएगा, sine, cosine क्या किसे को हट जाएगा, तो sine बन जाएगा, याने sine theta ये वला कोण, तो ये बन जाएगा, यहाँ पर पहली जो bracket है, cosine क्या किसे को हट जाएगा, sine 52 डिगरी आएगा, ये वला कोण, और यहाँ भी cosine क्या किसे sine को हट जाएगा, तो sine ये वला कोण 38 डिगरी बन जाएगा, माइनस, ये हमने दूसरी जो संख्या है, same to same लिखने है, इसमें कोई change नहीं था, sine 38 डिगरी, sine 52 अब आप ये देखिए यहाँ पर है sine 52 गुना sine 38, यहाँ पर भी sine 52 गुना sine 38, दोनों एक समान संख्या है, और जब भी दो समान संख्याओं को माइनस करेंगे, यानि घटाएंगे तो आपस में कट जाएंगे और रिजल्ट क्या आएगा, जीरो, तो इस सवाल का उत्तर क्या आगया, जीरो यानिक दायापक्ष राइट हैंड साइट, तीसरा सवाला लिखा है, यदी tan 2a, यानि tangent 2a जो है, वो बराबर है, cot a-18 degree के, tan 2a बराबर दे रखा है, cot a-18 degree के, और यह कहां गया कि जो 2a है, यह वाला जो कौन है, यह एक noon कौन है, noon कौन मतलब, noon कौन का मतलब होता है, 90 degree से कम, वे क जो 0 और नब्बे के बीच में होते हैं, यह नब्बे से कम होते हैं, वो noon कौन होते हैं, तो हमें एक आमान ग्याद करना है, तो देखें, जो दे रखा है, वो लेगे चलते हैं, tangent 2a बराबर, cot a-18 degree, अब क्या करना है, मान लिजेए, इस tangent को हम change करना चाहते हैं, तो कैसे change कि जाएगा, इसको noon कोन है, पूरब कोन का सुत्र लगाएंगे, अगर हम, हम इसको cot बनाना चाहें, तो कैसे बनेगा, देखें, tangent है, tangent क्या को लगा देगे, तो क्या बन जाएगा, cot tangent, 90-theta, किसके बराबर होता है, tangent theta के, और अगर tangent को लिखें, 90-theta, तो किसके बराबर होगा cot tangent, याने cot theta के, तो यानि ये हमारा tangent theta है, 10 और ये theta 2a है, यानि अगर इसको मैं cot के रूप में change करना चाहूं, तो किसके बराबर आएगा, cot 90-theta के बराबर आएगा, तो ये बन जाएगा, देखें, cot 90-theta के जाएगा पर 2a लिखा जाएगा, तो cot 90-2a किसके बराबर होगा 10 theta के, यानि 10 2a के बराबर आएगा, ठीक है, बराबर में right side को कोई नहीं change करते है, वो same to same रखते है, cot a-18, अब ध्यान से देखिए, इधर भी cot है, इधर भी cot है, cot से cot कट गए, क्या बचेगा, 90-2a बराबर, ये वाला cot a-18, क्योंकि हमने cot को cot से cancel कर दिया, तो 90-2a बराबर, a-18 जो है, ये माइनस का 2a इधर जाके, प्لस का 2 बन जाएगा, और जो ये माइनस का 18 है, ये इधर आके, प्लस का 18, तो देखे, 90-18 बराबर, a, माइनस का 2, अधर जाके, प्लस का 2, तो ये 90-18 तो बनेगा जे देखे, 108 डिगरी, और a जा बचे नहीं, टीन जो बराबर है वो 36 डिग्री आगए तो कोण ये का माना गया 36 डिग्री चोथा प्रशन कर रहे हैं प्रशन आपको इन टीन का लिखा है यदि टेंजेंट ए और कॉट भी बराबर हैं तो हमें सिद्ध करना है कि जो दो कोण है ये और बी इनका जोड 90 डिग्री है यानि ए और बी पूरा कोण है ये शिद्ध करना है तो देखें लेके चलेंगे टैन ए बराबर कॉट बी और सुत्र हमने आपको बताया हुए क्या है कि अगर कॉट टेंजेंट है को टेंजेंट पूरा नमेरे सो कॉट का को टेंजेंट 90 माइनस थीटा लिखा जाए तो किसके बराबर होता टेंजेंट तिलिखा है différents तो इसको इसको लिखा है चले सकते हैं को को से एंगल यहां भी कोट है कोट से कोट कट गया तो दोनों कोण बराबर हो जाएंगे 90-a बराबर b यह बच जाएगा सिर्फ और यह माइनस का a उदर जाके प्लस का भी तो यह आगे 90 डिगरी बराबर माइनस से उदर जाके प्लस का बन जाएगा यानि a जमा b और यही हमें सिर्फ करने के लिए कहा गया था कि कोट a और b का जोड जो है यह एक नियोन कोण है नियोन कोण मतलब अब भी उताया है 90 डिगरी से कम तो एक आमान क्यात करना चाहते है देखिए तो जो हमें दिया हुआ है पहले वो लिख लेंगे क्या है secant 4a बराबर cosecant a-20 यह में दिया हुआ है और जो सूत्र है वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर देखिए cosec अगर मैं लिखूं 90-θ किसके बराबर होगा? cosecant में से को हट जाएगा? secant यानिके sec theta यह बच जाएगा? secant में से को में से को हट गया, secant बन गया तो यह जो secant 4a लिखा है, यह 4a यह मारा theta है, इसको इसके बराबर लिखा जा सकता है तो इस secant 4a को इसके रूप में प्रकट कर रहे हैं, क्या लिखा जाएगा? cosecant 90-θ कितना है? 4a ऐसे लिखा जाएगा? बराबर right side जो है दाया पक्ष वो बिल्कुल सेम, उसमें कोई चेंज नहीं करेंगे? cosecant a-20 अब देखें, यहां भी cosecant है, यहां भी cosecant है, तो cosecant से cosecant कट गए, सिर्फ ये कौन और ये कौन दोनों बराबर आ जाएगे? यानि 90-4a जो है, वो बराबर में a-20 डिगरी आगया, अब यह-4a उदर भेज देंगे, प्लस का बन जाएगा, और यह-20 इतर आके प्लस का 20 डिगरी, तो बराबर a जमा चारे, और 90 जमा 20 कितना होता है? 110 बराबर 5 है, तो कौन a का मान क्या आगा देखे? 110 और यह 5 नीचे आगे इसके डिवाइड हो जाएगा, भाग कर देंगे इसको 5 से, तो 110 को जाब 5 से भाग करेंगे, तो क्या आगे देखे? 5 दूनी 10, 5 दूनी 10, 22 डिगरी, यानि a का जो मान आगया है, वो आगया है, बराबर 22 डिगरी, चटा प्रशन कर रहे हैं, प्रशनावली 8.3 का c, तो ये जो कोण होते हैं, ये अन्ते कोण होते हैं, a, ये कोण b, और ये कोण c, ये अन्ते कोण हैं, ये हमें दे रखे हैं त्रिबुच के, हमें पता हैं त्रिबुच के अन्ते कोण हैं, तो इसका मतलब क्या होगा? इन तीनों कोणों का जोड कितना होगा? 180 डिगरी, औ हम जानते हैं कि जो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है वो कितना होता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग तीनों अंत्य कोणों का लिख देते हैं क्योंकि अंदर की तरफ बने हुए अंत्य कोनों का योग कितना होता है 180 degrees 180 degrees होता है यह हमें पता है यह त्री बुच्का हमारे पास गुन है तो यही हम इस्तेमाल करेंगे देखे कोन A जमा कोन B जमा कोन C बराबर 180 degrees याने A जमा B जमा C बराबर 180 degrees अब हमें जो सीद करने के लिए कहा गया उसमें B प्लस C एक तरफ है और A दूसरी तरफ तो हम यही करेंगे B प्लस C को एक तरफ रखेंगे और A को दूसरी तरफ ले जाएंगे तो जो B प्लस C है वो बन जाएगा यह जो A इदर लिखावा उदर जाके माइनस का हो जाएगा यह यह बन जाएगा 180 माइनस A ठीक है अब हमें B प्लस C के बटे में 2 भी चाहिए तो दोनों तरफ 2 से भाग कर देतें बटे में 2 आजाएगा लिखतेंगे दोनों तरफ 2 से भाग करने पर दोनों तरफ 2 से भाग करने पर क्योंकि बटे में 2 चाहिए हमें तो यह बन जाएगा B प्लस C बटे 2 बराबर में 180 माइनस A 180 के बटे में भी दो और A के बटे में भी दो 2 से भाग कर देना दोनों तरफ अब b plus c बटे 2 के साथ क्या चाहिए हमें sin चाहिए तो लिखेंगे दोनों तरफ sin लगाने पर दोनों तरफ sin लगाने पर दोनों तरफ sin लगा रहेते हैं देखें क्या बनेगा इधर तो बन जाएगा left side में sin b plus c बटे 2 बराबर यहां भी bracket के बाहर 0, 90 डिक्रिया आगे, minus a बटे 2, ये ऐसे कैसे रहेगा, तो दिखें ये आगया, sin b plus c बटे 2, और बराबर sin 90 minus a बटे 2, क्या होता है, 90 minus theta, sin 90 minus theta, sin क्या के को नहीं लगा हुआ, को लगा देंगे, पूरब कोण का सुतर है, क्या बन जाएगा, जब sin क्या के को लगेगा, को साइ sin याने, cos और ये वाला कोण, a बटे 2, यहाँ पर चाहिए, तो आप सुल्टर लिख भी सकते हैं, कि sin 90 minus theta होता है, वो बराबर होता है, cos theta, कि तो यही हमें सीद करना था, छटे सवाल में, आईए देखते हैं, सात्वा सवाल क्या करता है, जो सात्वा प्रशन लिखा है, वह है, 45 से जादा है, हमें इनको 0 और 45 के बीच में लेके आना है, तो 0 और 45 के बीच में कैसे लाएंगे, बहुत असान है, हमें पूरब कोणों के सूत्र आते हैं, sin 67 degree, जमा cos 75 degree, यह दे रखा है, 45 से कम लेके आना है, तो क्या करेंगे, देखिए, हम इसको, हमें जो सूत्र पत तो को साइन क्या किसे को हटा देंगे, तो वो साइन थीटा बन जाएगा, यह दोनों पूरब कोण यहाँ परियोग करते हैं, देखिए, sin 67 degree, याने sin theta, किसके बराबर है, cos 90 माइनस थीटा की जाएगा कितना है, 67 degree, जमा, यहाँ भी भी लगाएंगे, यहाँ पर cos theta, theta कितना 75, किसके बराबर होगा, sin 90 माइनस थीटा की, याने sin 90 माइनस और थीटा की जाएगा, 75, ठीक है, अब इनको हल कर दीजे, cos 90 में से सताहट गए, कितना बचेगा, देखिए, 23 degree, जमा, sin और 90 में से 75 गए, कितना बचेगा, 15 degree, तो देखिए, 23 degree भी और 15 degree भी, दोनों के दोनों जो है, वो 45 से कम है, और 0 से जादा है, तो यहीं कहा गया था, 0 और 45 के बीच के कोणों के रूप में व्यक्त करना था, तो cos 20 degree जमा, sin 15 degree के रूप में ये, कनवर्ट हो गया है, देखिए, बच्छों, आपने, ये थी, कक्षा दस्वीं के लिए, NCR डिक बुक की, आठवा च cos theta, tangent, co tangent, secant, co secant, co secant, वो याद रखने का सूत्र कहा है, अगर co लगा हुआ है, तो खटा देंगे, नहीं लगा हुआ तो लगा देंगे, ये वीडियो आपने पूरा देखना है, सभी questions की अच्छे से लिग कर practice ज़रूर करनी है, और सबसे important बात हमारा channel The Vedic Gurus, अगर आपन लेकर आएगा, तब तक के लिए, thank you